हेलो स्टूडेंट्स, हम आज की इस वीडियो में परेटो के सिद्धांत से संबंधित सभी महत्वपूर्ण बिंदुओं को देखेंगे। अब हम लोग आज के अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। परेटो का सिद्धांत इटली के प्रसिद्ध अर्थशास्त्री और दार्शनिक विल्फ्रेडो परेटो के द्वारा दिया गया। परेटो के सिद्धांत को 80 बाई ट्वेंटी के नियम, कुछ महत्वपूर्ण लोगों का कानून और कारक विरलता के सिद्धांत के नाम से भी जानते हैं। परेटो का सिद्धांत कहता है कि आप अपनी ज़िंदगी में जितने काम करते हैं उनमें से सिर्फ 20 प्रतिशत काम ही ऐसे होते हैं जिनसे आपको 80 प्रतिशत सफलता मिलती है और 80 प्रतिशत काम ऐसे होते हैं जिनसे आपको 20 प्रतिशत सफलता मिलती है। परेटो ने इस सिद्धांत को देने से पहले इटली में यह ऑब्जर्व किया कि 80 प्रतिशत भूमि का स्वामित्व केवल 20 प्रतिशत आबादी के पास था। परेटो ने अपने बगीचे में भी देखा कि 20 प्रतिशत पौधे में 80 प्रतिशत फल लगे हुए थे। परेटो ने इसी अवधारणा पर अपना सिद्धांत दिया। परेटो के सिद्धांत के अनुसार यदि हम मौजूदा कामों में से 20 प्रतिशत सबसे ज़्यादा ज़रूरी काम पहले करें तो 80 प्रतिशत रिजल्ट प्राप्त कर सकते हैं और 20 प्रतिशत काम ऐसे होते हैं जिनमें 80 प्रतिशत समय लगता है। पर अगर आप उन 20 प्रतिशत कामों को खोज कर उन्हें हटा लेते हैं तो आपका 80 प्रतिशत समय बच जाएगा। अर्थात 20 प्रतिशत कामों की वजह से 80 प्रतिशत समस्याएं पैदा होती है। यदि 20 प्रतिशत कारणों को हल कर लिया जाए तो आपकी 80 प्रतिशत समस्या भी खत्म हो जाएगी। परेटो का सिद्धांत बताता है कि आप अपनी ज़िंदगी में जितने काम करते हैं उनमें से सिर्फ 20 प्रतिशत काम ही ऐसे होते हैं जिनसे आपको 80 प्रतिशत सफलता मिलती है और 80 प्रतिशत काम ऐसे होते हैं जिनसे आपको सिर्फ 20 प्रतिशत सफलता मिलती है। परेटो के सिद्धांत का प्रयोग करके हम अपने निजी ज़िंदगी या फिर अपने व्यवसाय में कम मेहनत से ज़्यादा सफलता या लाभ प्राप्त कर सकते हैं। परेटो के सिद्धांत का उपयोग पूरी दुनिया में अलग-अलग क्षेत्र में किया जाता है।
परेटो के सिद्धांत को हम लोग कुछ उदाहरण द्वारा समझ लेते हैं। अगर आप अपने व्यवसाय की बिक्री को बढ़ाना चाहते हैं तो उन 20 प्रतिशत कस्टमर को खोजें जिनसे आपकी 80 प्रतिशत बिक्री होती है और ऐसे कस्टमरों की संख्या को दुगना कर दीजिए। इस सिद्धांत को हम लोग एक और उदाहरण द्वारा समझ लेते हैं। अगर आप अपनी नौकरी में प्रमोशन पाना चाहते हैं तो उन 20 प्रतिशत कारणों को खोजें जिनसे आपको प्रमोशन मिलने के चांस 80 प्रतिशत बढ़ जाता है। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।